हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। सो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि आज मैं बात करने वाली हूँ कि आप अपने न्यूबॉर्न बेबी के हेयर एंड नेल्स की केयर कैसे करें। जैसे कि फ्रेंड्स, जो न्यूली पेरेंट्स होते हैं उनके लिए न्यूबॉर्न की केयर करना काफ़ी टफ बन जाता है, लेकिन आप कुछ बातों का ध्यान रख के न्यूबॉर्न बेबी की केयर को बहुत ही ज़्यादा आसान बना सकते हैं। सो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। आप इस वीडियो को पूरा देखें, ध्यान से देखें एंड आप चैनल को Subscribe जरूर कर लें। चलिए फिर जल्दी से स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। जैसे कि फ्रेंड्स, कुछ बच्चों के सर पर जन्म के समय काफ़ी बाल होते हैं, लेकिन कुछ बच्चे ऐसे भी होते हैं जिनके सर पर बाल नहीं होते हैं। लेकिन आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि स्टार्टिंग से ही आपको अपने न्यूबॉर्न बेबी की कॉम या ब्रशिंग करनी चाहिए। वो इसलिए क्योंकि आपके बच्चे को इससे बहुत सारे बेनिफिट होते हैं। सबसे पहली चीज, इससे बच्चों को काफी रिलैक्स मिलता है और बच्चों की कॉम या ब्रशिंग करने से बच्चों की हेयर ग्रोथ भी तेजी से होती है। साथ ही में बच्चों की स्कैल्प का ब्लड फ्लो भी सही तरीके से होता है और इन सारे फायदों के साथ साथ बच्चों को नींद भी काफी अच्छी आती है। इसके बाद जैसे कि बच्चों को क्रेडल क्रैप की प्रॉब्लम हो जाती है। क्रेडल क्रैप मतलब कि बच्चों के सिर पर एक सूखी पपड़ी टाइप की जम जाती है, तो ये प्रॉब्लम भी कॉम या ब्रशिंग करने से सॉल्व होती है। लेकिन ये सारे फायदे आपको तब मिलेंगे जब आप बच्चों के लिए एक राइट कॉम या राइट हेयर ब्रश चूज करते हैं। मतलब जिसके जो ब्रिसल्स हैं वो काफी सॉफ्ट होने चाहिए, जिससे कि बच्चों को कॉम या ब्रशिंग करते टाइम स्कैल्प में या स्किन में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम फेस ना करना पड़े, क्योंकि बेबी का जो स्कैल्प होता है वो काफी ज्यादा डेलिकेटेड होता है। अब आप लोगों के माइंड में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि फिर कौन सा कॉम या कौन सा हेयर ब्रश बच्चे के लिए यूज करें। तो फ्रेंड्स, आप LuvLap natural bristle brush and comb set का यूज कर सकते हो। इसका यूज करके बेबी की कॉम करना काफी आसान हो जाता है। इसमें हेयर ब्रश एंड कॉम दोनों मिलते हैं। इसके हेयर ब्रश में आपको नेचुरल ब्रिसल्स मिलते हैं जो बच्चों के लिए काफी जेंटल हैं, बच्चों के हेयर डैमेज नहीं होने देते हैं। साथ में बच्चों के हेयर पुलिंग की भी बिल्कुल दिक्कत नहीं होती है। इसकी जो कॉम है उसके टीथ में राउंडेड एंड्स मिलते हैं जो कि स्कैल्प के लिए काफी जेंटल हैं एंड इसके टीथ के बीच में काफी गैप मिलता है जिससे कि बेबी के हेयर पुल नहीं होंगे। और इन दोनों में ही इजी ग्रिप मिलता है, यूज करना काफी इजी बन जाता है। ये दोनों ही बीपीए फ्री हैं, इनमें केमिकल नहीं है। बेबी के लिए high safety standard and hygienic है। काफी अट्रैक्टिव ब्राइट कलर में आते हैं जो बच्चों को काफी अट्रैक्ट करते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पे एक चीज ध्यान रखनी है कि अपने न्यूबॉर्न बेबी के लिए, मतलब छोटे बच्चों के लिए एडल्ट कॉम का यूज आपको नहीं करना चाहिए। ये काफी शार्प होते हैं, बच्चे की स्कैल्प को, स्किन को डैमेज कर सकते हैं उनको हर्ट कर सकते हैं। इसीलिए आप एडल्ट कॉम्ब का यूज़ अपने बच्चों के लिए बिल्कुल ना करें। नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कि बच्चों के नेल्स का ख्याल आप कैसे रख सकते हैं, मतलब बच्चों के नेल्स की केयर आप कैसे कर सकते हैं। जैसे कि फ्रेंड्स आपने देखा होगा कि बच्चों के स्टार्टिंग में काफ़ी स्पीड से नेल्स बढ़ते हैं और ये काफ़ी ज़्यादा शार्प होते हैं और बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं। जब भी आप बच्चों के नेल्स कट करते हो तो इन्हें काफ़ी केयरफुली काटने की ज़रूरत होती है। जैसे कि मैंने कई पेरेंट्स को देखा हुआ है कि वो बच्चों के नेल्स कट करने में डरते हैं, उनको ये डर रहता है कि कहीं बच्चे को हर्ट ना हो जाए, कहीं बच्चे को चोट ना लग जाए। इस डर से वो कई कई हफ्तों तक बच्चों के नेल्स ही कट नहीं करते हैं, लेकिन ये गलत है। ऐसा करने से बच्चों की हेल्थ पर इफेक्ट पड़ सकता है। तो आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। आज मैं आपको एक सेफ तरीका बताने वाली हूँ कि आप बच्चों के इजीली नेल्स कट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहली चीज़ तो आपको इस बात का ध्यान देना है कि आपको ज़्यादातर बच्चों के जो नेल्स कट करने हैं वो सोते टाइम करने चाहिए, क्योंकि सोते टाइम बच्चा बिल्कुल शांत पोजीशन में होता है, हाथ पैर इधर उधर नहीं चलाता है। तो आप सेफ्टी से बच्चों के नेल्स कट सोते टाइम कर सकते हैं। इसके बाद आपको केयरफुली बच्चे के नेल्स कट करने चाहिए। एक हाथ से बच्चों के हैंड को केयरफुली पकड़ना चाहिए और दूसरे हाथ से बच्चों के नेल्स कट करने चाहिए। आप चाहें तो घर में किसी की हेल्प ले सकते हैं। अब आप बच्चों के नेल्स कट करने के लिए LuvLap baby scissor and nail clipper set का यूज कर सकते हैं, जो कि फोर इन वन का सेट है, जिसमें आपको सीजर मिलता है, नेल क्लिपर मिलता है, ट्वीजर मिलता है एंड फाइलर भी मिलता है। इन सभी में आपको एंटी स्लिप हैंडल्स मिलता है, जिससे यूज करना काफी इजी हो जाता है। इसमें आपको राउंडेड एजेस मिलते हैं, जिससे बेबी को चुभन नहीं होती है। ये सारे ही प्रोडक्ट बीपीए फ्री हैं and rust free stainless steel से बने हैं। इसके सीजर एंड क्लिपर में फाइन एंड सॉफ्ट ब्लेड मिलता है, जो कि बच्चों को पेनलेस नेल कटिंग एक्सपीरियंस देता है। आप इसके ट्वीजर का यूज करके बेबी के under nails, ears and nose navel को भी क्लीन कर सकते हैं। फाइलर का यूज करके नेल्स के एजेस को स्मूथ कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स आपने देखा ना, आप कितने इजी तरीके से, सेफ तरीके से बच्चों की हेयर एंड बच्चों के नेल्स की केयर कर सकते हैं, वो भी विदाउट टेंशन। कोई भी टेंशन लेने की आपको जरूरत नहीं है, बिल्कुल भी आपको घबराने की जरूरत नहीं है कि बच्चा हर्ट होगा। इन चीज़ों का यूज़ करके बच्चा बिल्कुल भी हर्ट नहीं होने वाला है और आप भी बिल्कुल टेंशन फ्री होने वाले हैं। प्रोडक्ट के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखे हैं, आप जाके चेकआउट कर सकते हैं और अपने baby care जर्नी को थोड़ा ईजी बना सकते हैं। सो फाइनली आपको ये वीडियो भी काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल लगा होगा, तो एक लाइक तो बनता है ना, और चैनल को Subscribe करना भी बनता है। तो मिलती हूँ आप सबसे एक ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो के साथ, तब तक bye bye and thank you.